दस मिनट की बारिश ने खोल दी केजरिवाल सरकार के दावों की पोल पानी-पानी हो गई राजधानी, तो फूट पड़ा लोगों का गुसा, लंदन बनाने चले धिसर जी, आज दरिया बन गई दिल्ली की सडके थम गए गाड़ियों के पहिये रेंगने लगी राजधानी, जेल से सरकार अब नहीं चलेगा केजरिवाल दिल्ली की हालत करदी खराब डूबती दिल्ली का जिमेदार कौन, भयंकर बारिश के लिए दिल्ली कितनी तैयार, कभी बूंद बूंद को तरसे दिल्ले, कभी पानी में डूबे दिल्ले, जिस राजधानी को लंदन बनाने की कसम खा रहे थे सरजी उसे दिल्ली में आज हालात ऐसे हैं कि 10 मिनट की बारिश उसे सड़के तालाब बन जाती है गाडियों की रफतार थम जाती है और लोगों की हालत खराब हो जाती है ये कोई पिछड़ा इलाका नहीं बलकि दिल्ली के सबसे व्यस्तताम इलाकों में से एक पटबडगंच का इलाका है जहां आमोमन फर्राठा भरती गाडिया दिखती हैं लेकिन आज देखिए किस तरीके से गाडियों के पहिये थम गए हैं ये पटबडगंच का फुटोबर ब्रिज है और उसके नेचे देखिए किस तरीके से लाबालब पानी भरा है गाडियों की रफतार थम सी गई है लोग वहां से बड़ी ही साफधानी से गुजर रहे हैं और इसके चलते लोगों की जिंदगी भी बेपटरी हो जाती है ये हाल सिर्फ पटपट गंच का नहीं बलकि दूसरी तस्वीर आइटियों की देखिए यहां से आमादमी पाइटी का कार्याले में बैठे नेता मंत्री शायद सो गए हैं तभी तो आइटियों का ये हाल बन लाकों के पीछे इसलिए जनता पूछ रही है कि आखिर जेल के पीछे कैसे चलेगी सरकार केजरिवाल जवाब दूँ पिर तो गरी बैठने पड़े काम देने छोड़के फिर वह कर रहे हैं जेल से ही दिल्ली चलाइंगे इसलतियों को वह एक अलग लोजिक है केजरिवाल काम करना नहीं करना अलग बात है बरसात का हाल तो खैर सभी जगा ऐसा ही होता है जातर तो हमें बच्पन से जवानी हो कि इसकी दिराजाई विकास करें नाम पे जीरो नील बटा ओनील को कोको दिखाता हूं धिल्ली का सुन करकर करें तस्वीर अपयाश करें यह दिल्ली का वह इलाखा है क्पर पॉइंट कहा जाता है अँए यहीं łग rap यह आप नेप Our आप विए चुनते नहीं दो मुझे इधर देखे राएक बनी हुई है। पानी सकति कारे मात्र 10 मिनट की बारिश में दिल्ली का यह हाल आप देखिए। कैसे बिलंदन करें दAnn कमीड दिल्न को लंडन ही पर लंन का बनाई il अवार याकर त्याव ही कि अे विकास करेंगे अगर इटी को विकास नहीं है यहां देख लो तो आप कोई भी कोई भी बीडिंग देख लो उसके वाद यह रोड का हाल देख लो तकलिफ होती होगी आपको बहुत प्रॉब्लम जहां थे वहीं ठीक है अभी जेल में अपने आशीरवाद दे दिया है तो पैदल लोग आ रहे हैं उनकी सिदी देखिए आप देखे जल भना मतला ऐसे लग रहा है यहां पर यह रोड का हिस्सा है पुटबात का हिस्सा है आप इधर देखिए आपको दिख जाएगा कि यह पुटबात का हिस्सा है और यह बीश रोड है देखिए सामने देखिए कि इस तरह से यहां पर जल भराब है दस मिनट की बारिश का यह हाल है आप देखिए कि आप कैसे समझेंगे कि जो आटो से जा रहे हैं लोग यहां पर यात्रा कर रहे है पहले बादद जाम की शमस्या समस्या और दूसरी बात फिर जल भराब ही समस्या है आप देखिए कि अगर दिल्ली के सियंग एजिधीवाल यह कहते हैं कि हम जेल से ही दिल्ली की सरकार चलाये और कैसे चलाएगे आप तस्वी आपके स्थिति है दस मेंट की बारिश के बाद में आप देखिए सामने आपको कुछ मीडिया के लोग दिख जाएंगे यह हाल केवल थोड़ी से इस्थिम नहीं है भूत आगे तक का हाल है जो एक मुख्य रोड है जहां पर जाम की स्थिति अभी बनी हुई है केवल जल भरा गये हैं आप देख सकते हैं अब मैं आपको कुछ और तस्वीर दिखाता हूं दिल्ली के उन अलाकों की जो मुख्य जगह हैं विक्सित माने जाते हैं चर्चित भी माने जाते हैं लेकिन दस मिनट की बारिश में आज उनका क्या हाल है आईए हम दिखाते हैं दिली इधर से की भी आए हाल यहीं होता है यहां से भी निकलाइन जाता हम क्यासे जाता हम ही पता उस तरब से बस पगड़ेंगे जा गए बहुत बुरा हाल है कि एक दिन तो बार इसमें गिरी गई में इतना पानी होता है गिर गए इस है